Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये एप्लीकेशन स्पेसिफिकली एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन में आपको लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी से, and once you have logged in आप इस पेज पे जाएंगे। आप यहाँ पर इस पेज पे देख सकते हैं एक कोड है क्रैक टेन। अगर आप ये कोड क्रैक टेन यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप परचेज करते हैं हमारा कोर्स को। अब कोर्स हम आप, आप सोचेंगे कि ये कोर्स इतना अच्छा, इतना इंपॉर्टेंट कोर्स क्यों है, क्या रीजन है इस कोर्स का इतना अच्छा होने का। देखिए, हम डेली बेसिस पे आपको current affairs प्रोवाइड करेंगे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे। मतलब डेली बेसिस पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे उस दिन के कंटेंट की, एकदम अच्छे से, बिल्कुल नोट्स फॉर्मेट में, ताकि आपको खुद के नोट्स ढूंढने ना पड़े, बनाने ना पड़े और ये नोट्स पढ़ के आपकी रिवीजन हो सके। यही आपको क्विज भी हम प्रोवाइड करेंगे सेम कंटेंट की डेली बेसिस पे, बीस से क्वेश्चंस की क्विज होगी, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, जो आप रिवीजन के लिए हमारा पीडीएफ पढ़ के कोर्स को रिवीजन करने के लिए अगर आप जब चाहेंगे कि मैं कहां से रिवाइज करूं, हम आपको एप्लीकेशन पे ही रिवाइज करा देंगे अपनी थ्रू this quiz. ऐसे ही वीकली फॉर्मेट में आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज मिलेगी और PDF, compiled PDF of important questions of that week. ऐसे ही मंथली बेसिस पे एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिलेगी, जो बहुत अच्छी पीडीएफ होती है, बिल्कुल कहते हैं ना एकदम star questions, most important questions of that month हम कवर करते हैं। इसी के साथ साथ जो बच्चे बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है। बहुत अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ninety nine point nine nine percent हम अपना कंटेंट कवर कर देते हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अवेयरनेस। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए, हम अब प्रोवाइड करते हैं आपको बीस टॉपिक के पीडीएफ। ये टॉपिक की पीडीएफ कौन-कौन सी होती है, जैसे अगर आपने एग्जाम में देखा होगा ऐप से रिलेटेड, ऑब्यूटरी किस पर्सनैलिटी की मृत्यु हो गई, बुक्स किस बुक को कौन से ऑथर ने लिखी है, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, नेशनल अफेयर्स के बारे में, इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, डिफेंस के बारे में, ये पर्टिकुलर सैटेलाइट किसकी है, ये मिसाइल किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो इससे रिलेटेड हम सब आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसी के साथ साथ कुछ स्पेशल current affairs भी प्रोवाइड किए जाते हैं, इंटरेक्टिव पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड की जाती हैं अगर आप हमारा कोर्स परचेज करेंगे तो, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। और जो ये सारा कंटेंट हम अभी आपसे मैं बात कर रहा हूं, ये कंटेंट बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाता है एज वेल एज ये Hindi में भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम आप बहुत अच्छे से रिवाइज कराते हैं, आपको कंटेंट पढ़ाते हैं। आपको कुछ ना समझ आए तो आप वहां से जाके रेफर कर सकते हैं।
एक कोड और याद रखना, वो है विकास टेन। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक टेन के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairs cloud dot com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। एक इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे कोर्स को दो साल के लिए एज वेल एज एक साल के लिए परचेज कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट दो साल बाद एग्जाम देना चाहता है, वो लॉन्ग टर्म प्लान कर रहा है, आपकी ग्रेजुएशन अभी खत्म हुई है एंड आप चाहते हैं कि आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से हो एंड आप अपना हंड्रेड परसेंट दे के एग्जाम देना चाहते हैं, तो आप दो साल का भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। एज वेल एज अगर कोई प्लान कर रहा है नेक्स्ट ईयर पेमेंट करने का, नेक्स्ट ईयर प्लान कर रहा है अपना एग्जाम देने का, देन वो एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकता है। इवन अगर आपने एक साल का कोर्स परचेज कर सकता है एंड आप उसका एक साल और एक्सटेंशन चाहते हैं, तो वो भी हमारा कोर्सेज ऑफर करता है, आप जाके चेक कर सकते हैं। Hello students, how are you all? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 13 जुलाई के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे। ये सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप सभी के लिए, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टा हैंडल यहाँ पे प्रोवाइडेड है। Before moving on to the news friends, हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस कर लेते हैं जस्ट फॉर क्विक रिवीजन। सबसे पहले हम बात करेंगे वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2022 की रिपोर्ट के बारे में। इसमें अभी रिपोर्ट आई और ये 11 जुलाई को आई थी। 11 जुलाई इंपॉर्टेंट क्यों होता है याद रखिएगा, 11 जुलाई को आपका वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ऑब्जर्व किया जाता है, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, ठीक है। और हम 11 जुलाई को क्या रिपोर्ट आई, वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2022 का। इसमें आया कि इंडिया जो कि अभी सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, ये रिप्लेस कर देगा चाइना को टू बिकम द, जो अभी फर्स्ट नंबर पे सबसे पॉपुलेटेड कंट्री है। 2023 में इंडिया वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएगा। ये डाटा रिलीज किया गया कब, 11 जुलाई को, जो कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे who are the winners of the Wimbledon women and men single title. अगर देखो वीमेन की बात करूं, वीमेन की तो वो अभी यंगेस्ट पर्सन जिन्होंने विंबलडन टाइटल जीता वो कौन है, एलिना राइबनेक, ठीक है। ये 23 साल की हैं और ये पहली प्लेयर बनी कहां से, कजाकिस्तान से, कजाकिस्तान से, जिन्होंने एक ग्रैंड स्लैम टाइटल जाता जीता। Also remember she became the youngest Wimbledon champion since 2011। अगर फिर मैन की बात करूं वो है नोवैक जोकोविच। नोवैक जोकोविच ने अपना फोर्थ विंबलडन टाइटल जीता and fourth straight Wimbledon title जीता और ये इनका 21वां ग्रैंड स्लैम है। एक चीज और याद रखना, राफेल नडाल, इन्होंने 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीत रखे हैं, तो अगर ये एक और जीत जाते हैं तो ये world all time record set कर देंगे, जो कि अभी राफेल नडाल का 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल का है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बनता है वो है वीमेन के लिए एलिना रेबनेक और मेंस के लिए नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट पे आते हैं O A L P and H E L P. O A L P की बात करें दो को दोनों की फुल फॉर्म देख लेते हैं। ओ ए एल पी होता है ओपन एकरेज लाइसेंसिंग प्रोग्राम और एच ई एल पी होता है hydrocarbon exploration and licensing policy. ठीक है, ये आपकी लॉन्च की गई थी ministry of petroleum and gas के द्वारा। हेल्प की बात कर रहा हूं मैं, हेल्प लॉन्च की गई थी ministry of petroleum and natural gas के द्वारा 2016 में। ठीक है, तो आपका ये किससे रिलेटेड है? ऑयल से रिलेटेड रहेगा। Moving on, fourth question, Kanaganahali ये रिसेंटली न्यूज में था। किस लिए न्यूज में था? Because it is an ancient Buddhist site. ये लोकेटेड कहाँ पर है? ये कर्नाटका में लोकेटेड है, आपको याद रखना है। ठीक है, कर्नाटका में भी कहाँ पर? On the bank of Bhima river, on the bank of Bhima river ये लोकेटेड है in Kalaburagi district of Karnataka. तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? Option B. फिर आ जाते हैं सिंगलीला नेशनल पार्क। ये भी वैसी रिसेंटली न्यूज में था। ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि यहाँ पर 20 रेड पांडास को इंक्लूड किया जाएगा, 20 रेड पांडास को यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। और ये सिंगलीला नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? ये आपका वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है, सिंगलीला नेशनल पार्क। ठीक, चलिए ये थे आपके पांच क्वेश्चन दोस्तों। अब आ जाते हैं कल के होमवर्क पर। जो हमने कल होमवर्क दिया था ट्वेल्थ ऑफ जुलाई का, उसका करेक्ट आंसर नीलम रंगवानी जी ने दिया है। आप यहाँ पे पांच ऑप्शन देख सकते हैं, इनके पांच ऑप्शन करेक्ट हैं। तो आपको अगर अपने आंसर मैच करना है तो आप इनसे चेक कर सकते हैं। सो कांग्रेट्स नीलम रंगवानी जी, आपके ऑप्शन बिल्कुल ठीक थे। नेक्स्ट, अब आ जाते हैं फ्रेंड्स आज की न्यूज़ पर। बड़ा अच्छा सेशन रहेगा तो pay attention till the end. सबसे पहले हम बात करेंगे मिशन वात्सल्य स्कीम की। मिशन वात्सल्य स्कीम क्या है? बेसिक जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है ना उसको लेके चलेंगे। आप यहाँ पे पिक्चर में भी देख रहे हैं बच्चों की फोटो आ रही है। तो जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है ना मिशन वात्सल्य का, वो क्या है? टू इंश्योर दैट हर बच्चा इंडिया में हेल्दी हो और खुश हो। आई रिपीट, हर बच्चा इंडिया में हेल्दी हो और उसका बचपन अच्छे से बीतना चाहिए, वो खुश होना चाहिए। ये है आपका मिशन वात्सल्य स्कीम। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इस रिस्पॉन्सिबल जो मिनिस्ट्री रहेगी वो है आपकी ministry of women and child development की। ठीक है, इसको पहले बोला जाता था child protection service scheme. Child protection service scheme के नाम, सीपीएस के नाम से जाना जाता था 2009-10 में। ठीक है, जो थी welfare and rehabilitation of children. और जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या है यहाँ पर, बच्चे हेल्दी रहें और खुश रहें। बच्चे हेल्दी कब होंगे? जब उनको पोषण प्रोवाइड किया जाएगा, राइट अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन दिया जाएगा। खुश होंगे जब उनकी नीड मेट की जाएगी, उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, वो आगे आगे उनको स्किल्स प्रोवाइड किए जाए, ठीक है, उनके फ्यूचर पे बात की जाए, तो ये सारी चीज़ें। ठीक है, फिर मिशन वात्सल्य एक क्या है, रोड मैप है for achieving the development and protection of child that are consistent with the sustainable development goal. बच्चों को हमें प्रोटेक्शन भी देनी है, छोटे बच्चे होते हैं उनके साथ कोई भी दुर्व्यवहार हो सकता है, उनको कोई लेबर रख लेता है, उनको नॉलेज नहीं होती, उनके भोलेपन का फ़ायदा उठाया जाता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखने के लिए ही कि बच्चों का एक अच्छा बिहेवियर हो, उनको अच्छा फ्यूचर मिल सके, राइट अमाउंट ऑफ फूड मिल सके, राइट अमाउंट ऑफ न्यूट्रिशन उनकी बॉडी में जाए, इन सभी चीज़ों के लिए मिशन वात्सल्य लॉन्च किया गया था। फिर आपको इसका मोटो याद रखना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मोटो क्या रहेगा? Leave no child behind, leave no child behind, ये आपका मोटो रहेगा किस चीज का? वात्सल्य स्कीम का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन में आएगा। ठीक है, तो ये आपका मिशन वात्सल्य का मोटो भी हो गया। ठीक, याद रखिएगा, अच्छा टॉपिक है, पूछे जाने के पूरे चांस रहेंगे आपसे कि मिशन वात्सल्य किस मिनिस्ट्री से रिलेटेड करता है, associated ministry, ministry of women and child development. ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। फिर मिनिस्ट्री हम देख ही चुके, ऑब्जेक्टिव देख लिया हमने, या जो मेन एम था वो क्या था, to ensure that every child in India has healthy and happy childhood. फिर मोटो देख लिया, लीव नो चाइल्ड बिहाइंड, बच्चों की प्रोफाइल। और एक चीज़ और बताओ, अगर मैं बात करूं आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 की, 23 किसके लिए हो जाता है? फोर्स्ड लेबर के लिए, और आर्टिकल 24 किस लिए हो जाता है? चाइल्ड लेबर के लिए। ठीक है, ये दोनों आर्टिकल भी याद रखिएगा। मूविंग ऑन, फिर हम बात करेंगे tenth edition, tenth edition of world peace forum. ये वर्ल्ड पीस फोरम अभी होगा कहाँ पे, कौन कंडक्ट कराएगा, कौन होस्ट कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो टेंथ एडिशन होगा, वर्ल्ड पीस फोरम का होगा, बीजिंग चाइना के द्वारा इसको होस्ट किया जाएगा और सिंघुआ यूनिवर्सिटी में कराया जाएगा। और यहाँ पे आपको थीम बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी पड़ेगी, preserving international stability, commonality, comprehensiveness and cooperation. ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड पीस फोरम के टेंथ एडिशन की, जो कि बीजिंग चाइना के द्वारा होस्ट करा जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एसबीआई की। एसबीआई का एक आर्म है एसबीआई कैप वेंचर्स, इनके द्वारा अभी एक एमओयू साइन किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ फॉर टीडीसी फंड के जॉइंट प्रोजेक्ट्स के लिए। टीडीसी फंड क्या होता है? अब टीडीसी होता है trilateral development corporation fund for joint projects with global partners. मतलब ग्लोबल पार्टनर्स के साथ इन्वेस्टमेंट करने के लिए एसबीआई कैप वेंचर्स लिमिटेड, जो कि एक आर्म है आपका एसबीआई का, इन्होंने एक एमओयू साइन किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ, ताकि एक TDC fund, trilateral development corporation fund develop किया जाए for joint projects with global partners. Global partners के साथ मिलकर जॉइंट प्रोजेक्ट्स लाने के लिए तो ट्राइलेटरल इसीलिए है, एक कंपनी ये, दूसरे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और तीसरे आपके यहाँ पे ग्लोबल पार्टनर्स हो जाएंगे। ठीक, फिर India would contribute about approximately 175 crore rupees to the global innovation development fund through the TDC फंड। चलिए फिर ट्राइलेटरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन फंड की बात करें, ये रिसेंटली लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा, that will integrate public and private sectors with the support for large scale investment in Indo Pacific region. जैसे हमने देखा तीन ऑर्गेनाइजेशन हो गई, S B I cap, M E A और आपका जो फ्यूचर ग्लोबल पार्टनर्स होंगे, जो बाहर के लोग इन्वेस्टर्स हैं, उनके साथ मिलके इंडो पैसिफिक रीजन में डेवलपमेंट लाने के लिए ये प्रोजेक्ट साइन किया गया। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे आरबीआई की। आरबीआई के द्वारा एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट रिलीज की गई स्टॉक मार्केट वैल्यूएशन पे। बहुत अनसर्टेन बोला गया है अभी स्टॉक मार्केट्स को। रीजन भी हम जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा टर्मोइल है मार्केट में, चाइना का इशू आ जाता है, कोविड नाइन्टीन का इशू, यूक्रेन वॉर का इशू, तो अभी बहुत अनस्टेबल है। हम देख रहे हैं काफ़ी टाइम से बुल मार्केट भी चल रही थी, तो अब बेयर मार्केट का टाइम आ गया है and there is a prediction कि आने वाले टाइम में हम रिसेशन भी फेस कर सकते हैं, हमारा वर्ल्ड रिसेशन में जा सकता है 2023 ईयर में। ठीक है, तो हम देखेंगे कि अभी कोई लोग इवन इवन जो इन्वेस्टर्स हैं वो अपना पैसा मार्केट से निकालते हैं, क्योंकि ऐसे टाइम पे आपकी मार्केट्स नीचे जाती हैं ऊपर ना जाने के बजाय। और कोई भी स्मार्ट इन्वेस्टर होगा वो अपने पैसे को ऐसे टाइम पे इन्वेस्ट करता है जहाँ पे मार्केट ग्रो करेगी, ना कि कम हो जाएगी। ठीक है, इवन इसीलिए अभी बोला जाता है कि अभी धीरे धीरे अपने पैसे को इन्वेस्ट करें, एक साथ सारा पैसा आप इन्वेस्ट ना करें। इवन अब जो रिसेशन की बात कर रही है, रिसेशन होती है मंदी आना, बहुत ज़्यादा मंदी आना, एकदम सारे बिजनेसेस ठप हो जाना, जो जो लोग जॉब्स कर रहे हैं उनकी जॉब्स खो जाना। तो हम ये देखेंगे धीरे धीरे इवन काफ़ी कंपनीज इंडिया में भी काफ़ी स्टार्टअप्स ऐसी हैं जो जॉब्स कट करने लगे हैं। इवन टेस्ला ने बोला कि हम जॉब्स कट करेंगे। तो ये क्या है, ये अंदेशा करता है कि धीरे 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 हम फ्यूचर में एक रिसेशन की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। तो यही सब आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और ये था twenty five twenty fifth edition of the financial stability report जो कि आरबीआई के द्वारा रिलीज की गई। एज पर द रिपोर्ट इन्होंने बोला जो ग्लोबल इकोनॉमी आउटलुक है अभी कंसिडरेबली अनसर्टेन है, तो अनसर्टेन इंपॉर्टेंट वर्ड रहेगा। चलिए आरबीआई की बात करें तो एक अप्रैल 1935 को ये एस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेड ऑफिस पहले कैलकाटा था, बट फिर उसको मुंबई शिफ्ट कर लिया गया उन्नीस सौ सैंतीस में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा टाई अप किया गया सिटी यूनियन बैंक के साथ, ताकि एक हेल्थ एंड लाइफ इंश्योरेंस आपको प्रोवाइड किया जा सके, एक अच्छा सा प्रोडक्ट लाके, इंश्योरेंस प्रोडक्ट लाके इनको प्रोवाइड किया जा सके with the help of this Tata AIA life insurance and City Union Bank. इससे क्या होगा, इन दोनों के टाई अप करने से क्या होगा, जो टाटा लाइफ इंश्योरेंस, जैसे मान लो सिटी यूनियन बैंक के 700 प्लस आपके ब्रांचेज हैं, उसमें कितने सारे इनके मेंबर्स होंगे, इनके जो कस्टमर्स होंगे, उन कस्टमर्स को इंश्योरेंस प्रोवाइड कहाँ से किया जाएगा, वो Tata insurance life, Tata AIA life insurance provide करेगी। ठीक है, सारे कस्टमर ना करें, अगर टेन परसेंट कस्टमर्स को भी एक्वायर कर लेते हो तो बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेशन हो जाता है टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के लिए। ठीक है, इससे क्या होगा, इनको फायदा क्या होगा, सिटी यूनियन बैंक को कि जो पैसा जमा होगा वो इनके अकाउंट में जमा होगा, इनके बैंक अकाउंट में। जो टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस ये अपने अलग से कस्टमर्स लाएंगे, उन कस्टमर्स का भी पैसा कहाँ जमा होगा, सिटी यूनियन बैंक में। तो ये एक अमालगेशन हो जाता है एक दोनों का, मिल भी जुले आगे प्रोजेक्ट लॉन्च करते हैं ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे IRDAI की। IRDAI है आपका insurance regulatory and development authority of India. इन्हीं के द्वारा अभी दो टास्क फोर्स सेटअप की गई फॉर द इशू, इश्यूज जो भी लोगों के इशू आते हैं, जो इंश्योरेंस रेगुलेटरी, जो इंश्योरेंस से रिलेटेड होते हैं, चाहे आपको अपना क्लेम करना हो या सेटलमेंट करनी हो किसी भी चीज़ के लिए, उनके लिए दो टास्क फोर्स सेटअप की गई हैं, ठीक है। ये टास्क फोर्स अपनी रिपोर्ट्स को सबमिट करेंगे विद इन थ्री वीक्स। पहले पैनल जो पहली टास्क फोर्स उसमें नौ मेंबर्स हैं और इस नौ मेंबर्स को will sort out the issues between the non life insurance and reinsurance, और इसको हेड किया जाएगा भार्गव दास गुप्ता जी के द्वारा, जो कि एमडी एंड सीईओ हैं आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के। ये पैनल सजेशन देगा on the applicability, applicability of compliance requirements, faster settlement हो सके, payment mechanism among the reinsurers and cross border reinsurers. फिर सेकंड जो मेंबर पैनल रहेगा उसमें सात मेंबर्स होंगे, जो कि हेड किया जाएगा नवीन तहलियानी जी के द्वारा, जो कि एमडी एंड सीईओ हैं आपके टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के। This team will analyse recommend the stabilization of the reinsurance rates के बारे में, capacity constraints and reinsurers, securitization of mortality risk and financial insurance solutions के लिए। तो कमिंग बैक आपको क्या याद रखना है, भार्गव दास गुप्ता पहले पैनल के, पहले टास्क फोर्स के हेड रहेंगे और दूसरे टास्क फोर्स के या फिर दूसरे पैनल के जो हेड रहेंगे वो हैं नवीन जी, जो कि एमडी एंड सीईओ हैं टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के। मूविंग ऑन, इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा इसको भी, वो कौन सी एयरलाइंस है जिनको अभी डीजीसीए का अप्रूवल मिला फॉर एयर लाइसेंस या फिर एयरलाइंस या एयर सर्टिफिकेट मिला डीजीसीए के द्वारा। डीजीसीए होता है आपका directorate general of civil aviation. तो अकासा एयर जो कि ओन की जाती है राकेश झुनझुनवाला जी के द्वारा, इनको अभी एक air operator certificate, AOC certificate या लाइसेंस मिला from directorate general of civil aviation and ये फ्लाइंग अपनी स्टार्ट कर देंगे बाय July 2022। इनका टारगेट रहेगा कि हर साल हम कम से कम पांच एयरक्राफ्ट को अपनी फ्लीट में ऐड करें। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे नोकिया के द्वारा अभी एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सेटअप किया गया फॉर नेटवर्क रोबोटिक्स और कहां पर आईआईएससी बेंगलोर कर्नाटका में इसको सेटअप करा गया। तो क्वेश्चन कैसे आएगा कि नोकिया ने अभी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सेटअप करने में मदद की फॉर नेटवर्क रोबोटिक्स, कहां पर आईआईएससी बेंगलोर कर्नाटका में सेटअप करने की बात की गई। ऐसी मैं बात करूं पहला centre of excellence for khadi कहां पर रहेगा, वो आपका न्यू दिल्ली में रहेगा, ठीक है, ये चीजें याद रखना। और जो ये रिसर्च लैब ये है ना, प्रमोट करेगी आपकी रिसर्च इन्वॉल्विंग रोबोट्स और एडवांस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जैसे फाइव जी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से। अगर फाइव जी की बात करूं तो वो कौन सा कंपनी है जिन्होंने भी फाइव जी में एंटर किया, वो है अडानी ग्रुप ने। फिर इसी के साथ साथ इनका टाइप जो इन्होंने फाइव जी में एंटर किया है तो अब इनके कंप्यूटर होंगे जैसे जियो, भारती एयरटेल, ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी, याद रखना। इसमें बस आपका थंबनेल पोस्टर नहीं आया है फ्रेंड्स, बट अच्छी न्यूज़ है। हम बात करेंगे collar of the supreme order of the Chrysanthemum. ये जापान का हाईएस्ट अवार्ड रहेगा, जिनको अभी सम्मानित किया गया वो कौन है? जापान के former prime minister Shinzo Abe, late Shinzo Abe, because इनका भी रिसेंटली निधन हो गया, इनको असैसिनेट कर दिया गया था। तो गवर्नमेंट ऑफ जापान के द्वारा former prime minister Shinzo Abe को collar of the supreme order of the chrysanthemum award से सम्मानित किया गया और पोस्ट ह्यूमसली मतलब मृत्यु के बाद भी इस अवार्ड से सम्मानित किया जा सकता है। आपको याद रखना पड़ेगा नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज वो प्राइज है जो पोस्ट ह्यूमसली नहीं दिया जाता है, ठीक है। अगर एल्बर्ट आइंस्टाइन को आज नोबेल प्राइज देने की बात की जाएगा उनकी किसी भी थ्योरी के लिए, ब्लैक होल की डिस्कवरी के लिए या फिर कोई थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के लिए, तो उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित नहीं किया जाएगा बिकॉज उनकी डेथ हो चुकी है, पोस्ट ह्यूमसली सम्मानित नहीं किया जाता। ऑल्सो याद रखिएगा शिंजो आबे ये चौथे प्राइम मिनिस्टर बने जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया under the post war constitution. तो collar of the supreme order of the chrysanthemum इस अवार्ड से किनको सम्मानित किया गया? Former prime minister of Japan, वो कौन है? Shinzo Abe. नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे एक्स सीईओ ऑफ नीति आयोग अमिताभ कांत, इनको शेरपा जी ट्वेंटी समिट का शेरपा घोषित किया गया। अब ये शेरपा क्या होता है? शेरपा आपको याद रखना है, basically Sherpa is a person जिनको पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट किया जाता है to the prime minister Narendra Modi at G twenty summit. Alright, ये आपके रिस्पॉन्सिबल होंगे जो प्री समिट मीटिंग्स होती हैं, नेगोशिएशंस होते हैं, ठीक है, किस बात पे बात करनी है, क्या-क्या टॉपिक्स हमें आगे सामने लाने हैं, किस टॉपिक का हमें समर्थन करना है, किन का विरोध करना है, तो इन सारी चीज़ों को डिस्कस किया जाता है। वो कौन है, कौन करते हैं? शेरपा करते हैं, ठीक है। ये पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं टू द प्राइम मिनिस्टर. तो एक्स नीति आयोग के, अ, एक्स सीईओ ऑफ नीति आयोग अमिताभ कांत को शेरपा बनाया गया जी ट्वेंटी का, ठीक है। फिर आपको याद रखना है, अगर मैं बात करूं रोल ऑफ अमिताभ कांत हम देख ही चुके हैं। इंडिया आपका अभी जो करंट प्रेसिडेंट है जी ट्वेंटी का वो है इंडोनेशिया, लेकिन आने वाले टाइम में 1 दिसंबर 2022 से लेके 30 नवंबर 2023 तक कौन प्रेसिडेंट रहेगा? इंडिया रहेगा। आपको याद हो हमने बात किया था जी ट्वेंटी की one of the meeting Jammu and Kashmir में भी होस्ट की जाएगी। तो और जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है वो किसके पास है फॉर ईयर 2023? इंडिया के पास रहेगी। इससे इंडिया से पहले किसे आ, आ सकती है? इंडोनेशिया पे, ये भी याद रखना है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, एक्स सीईओ ऑफ नीति आयोग अमिताभ कांत, इनको नया शेरपा बनाया गया फॉर द ग्रुप ऑफ 20, और ये किनको रिप्लेस करेंगे? पीयूष गोयल को ये रिप्लेस करेंगे, ये भी आपको टर्म याद रखना है। और पीयूष गोयल नहीं, अगर आपको याद हो, बेल्जियम ब्रुसल में आपका मैंगो फेस्टिवल, मैंगो फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया था।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे बोरिस जॉनसन की। बोरिस जॉनसन ने अभी रिजाइन कर दिया from the post of prime minister of United Kingdom. और अभी न्यूज में ये भी आ रहा है कि ऋषि सुनक, ऋषि सुनक नए प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं ऑफ यूके। ये भी न्यूज में है, कंफर्म नहीं हुआ है तो कभी इसको लें। जस्ट ये एक इंडियन ओरिजिन व्यक्ति हैं ऋषि सुनक, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको याद रखने के लिए कि मे बी ये नए प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं ऑफ यूके। फिर आपको कुछ बुक्स याद रखनी है by Boris Johnson, 72 Virgins, the Dream of Rope, Rome, the Churchill Factor, How One Man Made History. ये तीन बुक याद रखिएगा बाय बोरिस जॉनसन। फिर साइंटिस्ट, कुछ साइंस की बात करें तो साइंटिस्ट एट सर्न, सर्न क्या है बेसिकली ये यूरोपियन टर्म है, तो सर्न की जो फुल फॉर्म आती है वो है European Council for Nuclear Research, ठीक है। तो सर्न के द्वारा जो साइंटिस्ट एंड सर्न, और यहीं पे आपका लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर है, जैसे हम डिस्कस किया कुछ 27 किलोमीटर लंबा ये आपका, अ, एक लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर है जो आपको रिवॉल्व करता है, यहाँ पे पार्टिकल स्ट्राइक करते हैं, बहुत हाई पावर लेजर बीम होती है इनकी जिससे पावर आपके पार्टिकल स्ट्राइक करते हैं एंड वो एनर्जी जनरेट करते हैं या फिर न्यू पार्टिकल्स जो आपके ब्रेक होते हैं डिस्कवर किए जाते हैं। तो आप ये याद रखिएगा सर्न के साइंटिस्ट के द्वारा तीन नए सब एटॉमिक एक्सोटिक पार्टिकल्स को डिस्कवर किया गया। देखो एक छोटा सा क्विक रिवीजन दे देता हूं मैं आपको। न्यूक्लियस में बीच में क्या होता है, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स, इनके चारों तरफ क्या रिवॉल्व करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं। और एक चीज होती है क्वार्क्स। हमें लगता था इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स से ही आपका न्यूक्लियस बना है, आपका पूरा एक कोई भी पार्टिकल है इन्हीं से बना है, ये स्मॉलेस्ट पार्टिकल है। But with discovery with time हमने देखा क्वार्क्स और छोटी चीज होती है आपके इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन से, ठीक है। ये आपके टोटल 6 फ्लेवर्स में आते हैं या फिर 6 टाइप की क्वार्क्स होती हैं, up down charm strange top and bottom. इनको अगर हम डिफरेंट तरीके से अरेंज करेंगे, जैसे मान लो एक अप दो बॉटम तो ये एक पार्टिकल है, दो अप एक बॉटम ये एक पार्टिकल है, ठीक है। फिर काम एक, चार्ज एक, चार्ज एक, दो डाउन, ऐसे अलग-अलग इन छह की कॉम्बिनेशन बना के अगर हम पार्टिकल्स को अरेंज करेंगे तो एक हर बार डिफरेंट पार्टिकल निकल के आएगा। तो अभी जो साइंटिस्ट हैं सर्न में, उनके द्वारा यही डिस्कवरी करी गई पेंटाक्वार्क्स और टेट्राक्वार्क्स की, मतलब 4 और 5 पार्टिकल्स डिफरेंट कॉम्बिनेशन में अरेंज करे, पार्टिकल्स का डिस्कवरी हुई है जो कि डिफरेंट क्वार्क्स हैं, 4-5 क्वार्क्स अपने डिफरेंट कॉम्बिनेशन में अरेंज किए जाते हैं। और जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन है आपके 3 क्वार्क्स की कॉम्बिनेशन में मिलते हैं। हमें जो अभी पार्टिकल्स मिले हैं वो एकदम एक्सॉटिक है, मतलब अभी तक डिस्कवर नहीं किए गए थे, पेंटाक्वार्क्स और टेट्राक्वार्क्स की फॉर्मेट में मिले हैं, ठीक है। तो ये बेसिक टर्म है, याद रखिएगा।
ठीक, चलिए फिर आते हैं। देखा टेट्राक्वार्क्स पेंटाक्वार्क्स डिस्कवर किए गए, आपको इतना डीप में आपसे नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, आपसे पूछा जाएगा किन के द्वारा तीन नए एक्सॉटिक पार्टिकल्स डिस्कवर किए गए या किसके पार्टिकल्स डिस्कवर किए गए, क्वार्क्स के बेसिस पे, उनके डिफरेंट कॉम्बिनेशन के बेसिस पे आपके ये डिस्कवर किए गए हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे एशियन अंडर 20 रेसलिंग चैंपियनशिप की, जो कि मनामा बहरीन में हुई। यहाँ पे इंडिया ने कितने मेडल जीते? 22 मेडल जीते, जिसमें से 4 गोल्ड मेडल रहेंगे। ठीक है, अर्जू, अंतरिम, प्रियंका और सुजीत के द्वारा ये 4 गोल्ड मेडल जीते गए और टोटल 22 मेडल जीते। इसी के साथ साथ याद रखिएगा, इसी इवेंट के दौरान अगर मैं बात करूं अंडर 15 2022 का under 15 Asian wrestling championship in free style wrestling, इन्होंने कितने मेडल जीते? 4 गोल्ड, 2 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज मेडल जीता, अंडर 15 की बात करें तो। ठीक है, फिर हम बात करेंगे renowned archaeologist and Padmashri awardee Enamul Haque, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। I repeat, renowned archaeologist and Padmashri awardee Enamul Haque, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। ठीक है, इनकी बात करें ये कहां से बिलोंग करते हैं? ये ढाका बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं। ठीक है, इनको जन्म इनका कहाँ हुआ था? बांग्लादेश में ही हुआ था। फिर आपको एक चीज याद रखनी है, इनको युकेशे पदक, इनको इकुशे पदक से सम्मानित किया गया था 2016 में। ये इकुशे पदक सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है बांग्लादेश का। फिर इन्हीं को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2020 में for in the field of archaeology and museology. तो पद्मश्री से 2020 में सम्मानित किया गया था इनामुल हक को, याद रखेगा 1937 में इनका जन्म हुआ था। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे पद्मश्री अवार्डी पीटर ब्रुक, इनका निधन हो गया at the age of 97। Padmashri awardee, ठीक है, आपको याद रखना है पीटर ब्रुक्स फेमस क्यों है इंडिया में, बिकॉज इन्होंने एक फ्रेंच प्ले किया था ले महाराष्ट्र, ले महाभारता। ये जो ले महाभारता है ये आपका हम जानते हैं द महाभारत हमारा बहुत संस्कृत, बड़ी संस्कृत एपिक है हिंदू धर्म की, तो उनको इन्होंने एक फ्रेंच प्ले में किया था पीटर ब्रुक ने, इसीलिए ये फेमस है। इनका भी रिसेंटली निधन हो गया। ये एक ब्रिटिश बॉर्न डायरेक्टर हैं जिनका जन्म 1925 में हुआ था लंदन यूनाइटेड किंगडम में, और एट द एज ऑफ 97 इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे विश्वनाथ आनंद की। हमें पता है माइंड मास्टर एक बुक थी, तो इसका नया एडिशन आने वाला है विश्वनाथ आनंद की मेमोर का माइंड मास्टर का, जो कि हैशिट इंडिया के द्वारा अभी एक्सपेंड करने की बात की गई, इनके द्वारा रिलीज करने की बात की गई। ये बुक 15 July 2022 को रिलीज की जाएगी। और ये जो विश्वनाथ आनंद का मेमोर है ये है mind master winning lessons from a champion's life.
Next Malala day. Malala day हम 22 जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं। इस दिन मलाला यूसुफी का जन्मदिन होता है, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं। ये एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, ये पाकिस्तान में वीमेन राइट्स, वीमेन एजुकेशन पे वर्क करती थी, लेकिन इनको गोली से शॉट कर दिया गया था, तो फिर ये यूएस शिफ्ट हो गई थी। एंड इनकी बहादुरी के लिए ही कि ये वहाँ पर वीमेंस के राइट्स के लिए लड़ी और इन्होंने वहाँ पे इवन लोगों ने इनको शूट किया, इसी वजह से इनको नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया था। और अब ये यूएस में ही रहकर all around the world women activist बनी हुई हैं एंड ये वीमेन की एम्पावरमेंट के लिए वर्क करती हैं, वीमेन एजुकेशन के लिए वर्क करती हैं। तो 12 जुलाई को इंटरनेशनल मलाला डे ऑब्जर्व किया जाता है in the memory of Malala Yousafzai's birthday, इनका बर्थडे होता है और इनको नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं DSEU। DSEU क्या है आपको याद रखना है, Delhi skill and entrepreneurship university. यहाँ पे स्किल्स प्रोवाइड की जाती है एंड उन स्किल्स के बेसिस पे लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड की जाती है। इसी वजह से Delhi skill and Delhi skill entrepreneur university ने अभी यूनिसेफ के साथ ज्वाइन किया, यूनिसेफ के युवा प्रोग्राम के साथ ज्वाइन किया, ताकि लोगों को, स्टूडेंट्स को जॉब्स फाइंडने में हेल्प की जा सके, उनको एम्प्लॉयमेंट दी जा सके। ठीक है, तो Delhi skill and entrepreneurship university ने किन के साथ टाई अप किया? इन्होंने टाई अप किया यूनिसेफ के युवा बोर्ड के साथ, ताकि एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जा सके। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है, एक दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा एक व्हाट्सएप चैटबॉट भी लॉन्च किया गया है, ताकि इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज आती है तो उसको सॉल्व किया जा सके। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ न्यूज़। अब आते हैं वन लाइनर पे, जल्दी से रिवाइज कर देते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने विजिट किया वाराणसी ऑन सात of July. Ministry of women and child development, इन्होंने मिशन वात्सल्य की गाइडलाइंस रिलीज की। Tenth edition of world peace forum Beijing China में होगा in Tsinghua university. SBI cap ventures ने एक एमओयू साइन किया एमईए के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ फॉर टीडीसी फंड। आरबीआई ने twenty five fifth edition of financial stability report release की गई। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस, इन्होंने सिटी यूनियन बैंक के साथ पार्टनर किया to offer health and life insurance. फिर आईआरडीआई ने सेटअप की दो task force to resolve the issues of insurance and reinsurance. Sirs Akasa air, ये जो राकेश झुंझुनवाला जी की हैं, इन्होंने अभी इनको अभी डीजीसीए का अप्रूवल मिला to for the air licence. ठीक है, फॉर एयर लाइसेंस इनको डीजीसीए का अप्रूवल मिल गया है और ये किन की है? राकेश झुंझुनवाला जी की। फिर नोकिया ने पार्टनर किया आईआईएससी बेंगलोर के साथ to set up a centre of excellence for advance robotics. फिर जापानीज गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑफ जापान के द्वारा हमारे उनके ex prime minister Shinzo Abe, जिनका भी रिसेंटली निधन हो गया, उनको कंट्री के हाईएस्ट ऑर्डर को से सम्मानित करा गया। और ये हाईएस्ट ऑर्डर कौन सा था? यह collar of the supreme order of the Shinseidium.
क्रिसेंदियम। नेक्स्ट आ जाते हैं फॉर्मर नीति आयोग के chief executive officer Amitabh Kant, जिनको पहला या फिर जिनको इंडिया का न्यू जी ट्वेंटी का शेरपा डिक्लेयर किया गया। आई रिपीट, फॉर्मर नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत, इनको इंडिया का न्यू जी ट्वेंटी का शेरपा अपॉइंट किया गया। और शेरपा कौन होता है, हमने देखा था, Sherpa is a person who will represent और who is the personal representative for Prime Minister Narendra Modi at the G twenty summit. Boris Johnson की बात करें, इन्होंने रिजाइन कर दिया from the post of UK prime minister and अभी बोला, सुनने में आ रहा है कि ऋषि सुनक उनको नया प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सकता है यूके का, वो कैंडिडेट है, एलिजिबल कैंडिडेट है। फिर सर्न के साइंटिस्ट की बात करें, इन्होंने तीन नए एक्सॉटिक पार्टिकल्स डिस्कवर किए और ये क्या है, क्वार्क्स के डिफरेंट कॉम्बिनेशन के अरेंजमेंट के बेसिस पे ये तीन नए एक्सॉटिक पार्टिकल्स डिस्कवर किए गए। फिर एशियन अंडर ट्वेंटी रेसलिंग चैंपियनशिप की बात करें, इंडिया ने बाईस मेडल जीते बहरीन मनामा में, जिसमें से चार गोल्ड मेडल रहेंगे आपके। एशिया ये हम देख चुके हैं। Famous archaeologist and Padmashri awardee Enamul Haque, इनका रिसेंटली निधन हो गया। पद्मश्री अवार्डी पीटर ब्रुक, जो इनका भी निधन हो गया नाइन्टी सेवन की एज में। विश्वनाथ आनंद का मेमोयर माइंड मास्टर फिर से रिलीज किया जाने वाला, इसका नया एडिशन आएगा। दिल्ली की बात करें, D S E U E and UNICEF के युवा बोर्ड ने पार्टनर किया ताकि एक पायलट प्रोजेक्ट ला सकें एम्प्लॉयमेंट के लिए, लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए। और एक चैटबॉट, व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया गया दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ही कि कोई भी क्वेरीज है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड वो आप यहाँ से पूछ सकते हैं। तो friends that's all for the day. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स हम कुछ इंपॉर्टेंट होमवर्क्स भी डिस्कस कर लेते हैं। ये होमवर्क आपको करके ही देना है, कल आपको इसके आंसर मिल जाएंगे, बट स्टिल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। पहला क्वेश्चन, इंडिया का navy stealth frigate I N S Tarkash, अभी इसने एक मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज कंडक्ट कराई किस नेशन के साथ? नेक्स्ट आ जाता है, where is the artificial intelligence in defence symposium and exhibition organised? तीसरा question, which union ministry identified and published poems, writings and publication that were banned by the British government? चौथा क्वेश्चन, शिंजो आबे, इनका भी रिसेंटली इनको असैसिनेट कर दिया गया, ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है किस कंट्री के? पांचवा question, as per the recent notification by the finance ministry, जो आपका इंडियन नेशनल फ्लैग है उसके सेल पे कितना परसेंट जीएसटी लगेगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो से आपने कुछ सीखा तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका क्या व्यूज़ है ऐसे सेशन पे। एंड अगर आप चाहते हैं ऐसा सेशन हम फ्यूचर में कंटिन्यू रखें तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा friends. That's all for the day. Thank you and have a nice day. That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं। एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।